हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। CSBC ने आज Official Notice जारी किया है बिहार पुलिस से रिलेटेड। मैं इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा कि लगभग 50% मेल अभ्यर्थी कैसे मेरिट लिस्ट से बाहर होंगे तथा फीमेल के सीट कैसे बच जाएगा तो उस पर मेल अभ्यर्थी सिलेक्टेड होंगे। ये इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं, तो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। आप सभी लोगों को पता है कि पटना के गर्दनी बाग में 26 अप्रैल तथा 27 अप्रैल को एक्साइज कांस्टेबल के तीन सौ पैंसठ पदों के लिए physical चल रहा था, जो कि खत्म हो चुका है। आप यहाँ पर देखिएगा कि 27 कल का मैं आपको बात बता रहा हूँ। कल टोटल देखिए आठ सौ इक्यासी अभ्यर्थी मौजूद थे, मतलब कि पुरुष अभ्यर्थियों को कल बुलाया गया था, महिला अभ्यर्थी का पहले physical हो चुका है। इसमें से आठ सौ इक्यासी अभ्यर्थियों में से चार सौ सैंतीस अभ्यर्थी असफल हो जाते हैं। कहने का मतलब लगभग पच्चीस परसेंट के करीब देखिएगा दौड़ में असफल हो जाते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है? क्योंकि 10 से 15 दिन में दौड़ बना पाना बड़ा मुश्किल होता है, ठीक। इसीलिए देखिए 50 परसेंट के करीब अभ्यर्थी सफल असफल हो जाते हैं और यहाँ पर 441 अभ्यर्थी दौड़ में सफल होते हैं। दौड़ के बाद फिर ऊंची कूद गोला फेंक होता है, जिसमें दो पुरुष अभ्यर्थी असफल हो जाते हैं। तो टोटल चार सौ उनतालीस अभ्यर्थी जो है ये सफल हुए। फिर ऊंचाई देखिए, ऊंचाई और सीना माप में सात पुरुष अभ्यर्थी असफल हुए, तो टोटल 432 अभ्यर्थी बचते हैं। और इसमें से देखिएगा कि तीन ऐसे, मतलब इससे पहले जब आपको बायोमेट्रिक हो रहा था उसी समय ये पता चलता है कि तीन अभ्यर्थी आपको अपने जगह पर स्कॉलर को बैठाकर एग्जाम दिलवाए थे, जिनके विरुद्ध प्राथमिक दर्ज किया गया और उन्हें थाने में सुपुर्द कर दिया गया, ठीक। तो ये काम नहीं करना है, कहीं भी एग्जाम देने जाना है तो अपने से एग्जाम दीजिए ईमानदारी पूर्वक, नहीं तो पकड़ा तो जाइएगा ही, ठीक। अब यहाँ पर टोटल अगर देखा जाए तो फाइनल रूप से चार सौ बत्तीस अभ्यर्थी कल यानी कि 27 अप्रैल को सफल हुए physical में फाइनल रूप से। फिर इन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, कुछ लोगों का यहाँ पर मिसमैच मिला हुआ है, ठीक। अब आगे चलते हैं। फिर यहाँ पर देखिएगा CSBC द्वारा जो 26 अप्रैल का नोटिस जारी किया गया था उसमें देखिएगा तो 238 पुरुष अभ्यर्थी आए थे और 370 महिला अभ्यर्थी आई थी। फिर से ध्यान से देखिए, 238 पुरुष अभ्यर्थी आए थे, 370 महिला अभ्यर्थी आई थी, जिसमें से दौड़ में 135 पुरुष तथा 240 महिला अभ्यर्थी असफल रही। देखिए दो तीन सौ सत्तर में से 240 महिला अभ्यर्थी असफल रही, मतलब आप देख सकते हैं कि कितने परसेंटेज में महिला अभ्यर्थी दौड़ भी नहीं निकाल पाई, क्योंकि बहुत कम समय मिला था ना physical की तैयारी करने के लिए, और इतने कम समय में आपको physical की तैयारी कर कर physical लिया गया। अब यहाँ पर देखिए ऊंची कूद फिर गोला फेंक हुआ, जिसमें एक पुरुष अभ्यर्थी ऊंची कूद गोल में और दो महिला अभ्यर्थी आपको देखिएगा ऊंची कूद में असफल हो जाती है, ठीक। तो टोटल देखिएगा एक सौ सत्ताईस महिला अभ्यर्थी पास होती है और फिर अड़तीस आपको पुरुष अभ्यर्थी पास होते हैं physical. उसके बाद शारीरिक मापदंड होता है, जिसमें एक पुरुष अभ्यर्थी ऊंचाई में छट जाते हैं और फिर आप देखिएगा महिला अभ्यर्थी ऊंचाई और वजन में इक्कीस छटती हैं। तो टोटल अगर देखा जाए तो असफल हुई, मतलब कि सब अ, अगर सफलता मतलब कितना physical में पास हुई सत्ताईस को लड़की, तो लड़की 106 पास हुई और पुरुष जो है ये संतानवे के करीब पास हुए, ठीक। और आपको पता है कि 26 को भी मैंने बताया था कि आपको पांच ऐसे अभ्यर्थी थे मेल फीमेल दोनों मिलाकर, जिसमें एक में फीमेल थी, चार मेल थे, जो अपने जगह पर स्कॉलर को बिठा कर एग्जाम दिलवाए थे और ये बायोमेट्रिक होते समय पकड़ लिया गया, ठीक। तो ये काम नहीं करना है, मैं बार बार बोलता हूँ। तो ये टोटल डाटा रहा। अब चलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि इसका इफेक्ट क्या पड़ने वाला है मेरिट लिस्ट पर और कैसे लड़कियों का सीट बच जाता है तो लड़के सीट ले लेंगे। ये आपको एग्जाम्पल आज देखने को मिलेगा इस वीडियो में। चलिए देखिए, ये आपको total pass candidate है अलग अलग कैटेगरी वाइज, और आप सभी लोगों को पता है कि पैंतीस तीन अड़तीस परसेंट सीट आरक्षित रहता है आपको किसके लिए, लड़कियों के लिए, क्योंकि पैंतीस परसेंट ओवरऑल और तीन परसेंट बीसी कैटेगरी के महिला के लिए आरक्षित रहता है। अब बीसी कैटेगरी के महिला में कौन कौन आता है, मैं समय मिल रहा है जल्द ही ये वीडियो मैं आपको जारी कर दूंगा कि कौन कौन आता है, ठीक। अब ये देख लीजिएगा, उत्पाद सिपाही देखिए, जैसे टोटल आपको देखा जाए तो अठारह सौ पच्चीस आपको रिटर्न एग्जाम दिया गया था, मतलब कि रिजल्ट जो रिटर्न एग्जाम का अठारह सौ पच्चीस था। अब इसमें से आप देखा जाए, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, इसमें से टोटल तीन सौ पैंसठ सीट है। रिटर्न का रिजल्ट कितना हुआ था अठारह सौ पच्चीस, ठीक। फिर इसमें देखा जाए physical pass कितने किए, छः सौ पैंतीस, छः सौ पैंतीस में मेल फीमेल दोनों है, छः सौ पैंतीस, जिसमें फीमेल अगर देखा जाए तो एक सौ छः है और मेल देखा जाए तो पाँच सौ उनतीस है। अगर हम टोटल सीट की बात करें तीन सौ पैंसठ का पैंतीस तीन अड़तीस परसेंट निकाले तो क्या उतना फीमेल कैंडिडेट है? नहीं, पास भी नहीं कर पाई हैं। कहने का मतलब इनका सीट फिर बचेगा, इनका जो सीट है तो वो आखिर किसको जाएगा। देखिए ये तीन परसेंट वाला जो सीट बीसी वाला होता है ना, वो आपको बैकलॉग में चला जाता है। अगर उस पर बचता है तो उस पर पुरुष अभ्यर्थी नहीं आ सकते। लेकिन जो पैंतीस परसेंट ओवरऑल जो होता है उसमें अगर महिला अभ्यर्थी नहीं मिल पाती है तो वो सीट लड़कों को चला जाएगा। तो इसमें सब देखिएगा लगभग तीस के करीब जो सीट होगा वो लड़कों को चला जाएगा, तो बचा हुआ सीट है, ठीक, क्योंकि एक सौ छः ही फीमेल अभ्यर्थी मिली है। और ये जरूरी नहीं एक सौ छः अभ्यर्थी जो पास हुई है या आपको टोटल रूप से आपको physical pass हुई है तो इनका बन ही जाएगा मेरिट लिस्ट, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भी बहुत मतलब कुछ पे जो फीमेल है उनको मिसमैच मिला हुआ है और एक दो लोग को फील्ड कर दिया गया है। तो लगभग सौ के करीब मैं मान कर चलता हूँ, सौ फीमेल अभ्यर्थी फाइनल रूप से जो physical pass कर चुकी है, जिन जो भी physical pass कर चुकी है वो इस बार आपको एक्साइज कांस्टेबल बनना इनका तय है। और कोई भी डॉक्यूमेंट्स में अगर प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा तो समझिए कि आपका सिलेक्शन एकदम मेरिट लिस्ट में नाम आने वाला है, ठीक, इंतजार आपका खत्म होने वाला है। अब हम बात करते हैं पुरुष अभ्यर्थियों की, तो टोटल पुरुष अभ्यर्थियों में देखिए पाँच सौ उनतीस है, लेकिन सीट बहुत कम है, मतलब कि सीधे आधा इसको कह सकते हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट से ऐसे ऊपर अभ्यर्थी होंगे जो physical pass किए हैं वो मेरिट लिस्ट से बाहर हो जाएंगे। फिर से मैं बता देता हूँ, लगभग फिफ्टी परसेंट के करीब आप कहिएगा ऐसे पुरुष अभ्यर्थी होंगे जो कि मेरिट लिस्ट से बाहर होंगे। तो ये आपको ट्रेंड देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं इतने कम समय दिया गया फिर भी आपको फिफ्टी परसेंट लड़के जो होंगे वो मेरिट लिस्ट से बाहर होंगे। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि पहले से लड़के तैयारी कर रखे हैं physical का, और पहले से तैयारी कर रखे थे जिनको लगा था कि मेरा रिजल्ट आएगा, मैं अच्छा स्कोर किया हूँ, ठीक। और ऐसे बहुत से लड़के मेरे से भी आपको कनेक्ट थे। हाँ, कुछ लोगों का रिजल्ट नहीं आया, लेकिन बहुत से लड़के physical की तैयारी कर रहे थे, मेरे से भी पूछे तो मैंने बोला था कि इतना स्कोर आ रहा है तो आपको शुरुआत कर देना चाहिए। और देखिए लड़की में तो कितना भी आप स्कोर किए होंगे, जितना लड़की पास है सबका हो जाने वाला है मेरिट लिस्ट, लेकिन लड़कों में थोड़ा कंपटीशन हमेशा बन जाता है। वो क्यों नहीं पाँच ही दिन physical के समय दे, लेकिन बन जाता है, क्योंकि physical आप पहले से किए होंगे तभी आपका physical निकलने वाला है। नहीं तो छः मिनट आप सडनली कोशिश कीजिएगा कि छः मिनट में हम वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर दौड़ जाएं, मतलब कि कभी दौड़े नहीं है तो वो मुश्किल है, मुश्किल क्या नामुमकिन है, एक बात समझ समझ लीजिए, क्योंकि हम लोग भी इस दौड़ से गुजर चुके हैं। प्रैक्टिस करना पड़ता है दौड़ का, हाई जंप का, गोला फेंक का। गोला फेंक तो मान लो आप कर लोगे, लेकिन हाई जंप का वो दौड़ का तो प्रैक्टिस आराम से आपको करना ही पड़ता है अगर अच्छा स्कोर लाना है तो। तो इसका कटअप कितना जाएगा, काफ़ी अभ्यर्थी पूछ रहे थे। आप लोग जितने भी फिजिकल दिए हुए हैं, मेल हो या फीमेल हो, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक। अपना कैटेगरी, जैसे कि मान लीजिए कोई मेरा ही नाम ले लीजिए, मेरा नाम अमित अमित है, ठीक, तो अमित लिख दीजिएगा। कैटेगरी मान लीजिए बीसी है तो बीसी लिख दीजिएगा और अपना स्कोर लिख दीजिएगा। लगभग जितना आपका आ रहा है अंदाज़ा तो लगा लिए होंगे, गोला फेंक हाई जंप में कितना मिलता है ये तो पता चल ही जाता है, और दौड़ लगभग कितना हुआ है ये आप लिख कर जरूर कमेंट कीजिएगा। कौन एक्साइज कांस्टेबल वाले अभ्यर्थी, इससे पहले आपको पता है कि जो एक्साइज कांस्टेबल आया था बहुत साल पहले आया था और इस बार भी आया, तो नए नए अभ्यर्थी ये भी पूछ रहे थे कि सर अब कब आएगा, इसमें अब समय लगेगा, ठीक। ये ऐसा नहीं है कि जल्दी जल्दी इसे अपना प्रक्रिया पूरा कर लेता है, और अभी क्या था कि इस भर्ती की ज़रूरत है इसलिए इतना जल्दी प्रक्रिया पूरा किया गया, ठीक। अब इसमें डेढ़ साल के करीब आपको समय आराम से लग जाएगा, डेढ़ से दो साल तक नई भर्ती आने में एक्साइज कांस्टेबल में। एक बात ध्यान में रखिएगा, सीट खाली है फिर भी आने में समय लग जाएगा। अब बड़े स्तर की भर्ती सिपाही कांस्टेबल के आने वाला है, उस पर मैं अलग से आपको अपडेट देने वाला हूँ, ठीक। अब यहाँ पर दो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, नई अभ्यर्थी जो भी बिहार पुलिस कांस्टेबल की तैयारी करने वाले हैं, दो चीज़ ध्यान में रखिएगा। रिटर्न का तो आपको तैयारी करना ही करना है, लेकिन फिजिकली भी ऐसा आपको लोथ बनकर नहीं रहना है। लोथ बनकर कहने का मतलब कि आपको फरार रहना, फरार करने का मतलब कि फिजिकल करते रहना है, स्लिम बॉडी बना कर रखना है। अब ये नहीं कि मेरा रिटर्न निकला और रिटर्न निकल गया और मैं फिजिकल आपको पहले से तैयार ही नहीं हूँ, ये गलती मत कीजिएगा, क्योंकि अब कभी भी फिजिकल होगा, मैं आपको दावे के साथ कर रहा हूँ, कभी भी फिजिकल होगा, किसी भी भर्ती का फिजिकल होगा। CSBC बहुत कम समय देगा, क्योंकि जिस तरीका से मेरिट लिस्ट बढ़ रहा है ना, तो उसको भी आप उस वो भी दबाव में आ रहा है कि आखिर इतना मेरिट लिस्ट में कैसे आ जा रहा है और इतने लड़के कैसे पास हो जा रहे हैं, तो उसको कोई भी हाल में छांटना है। और मेरिट लिस्ट आपको पता है कि फिजिकल पर ही बनता है अधिकतर कांस्टेबल रैंक के भर्ती जो भी आता है, फायरमैन फॉरेस्ट गार्ड का अगर छोड़ दिया जाए तो। तो ये काम जरूर आप लोगों को करना है कि अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताइए, तो मैं कटअप आपको सेफ स्कोर जो होगा जारी कर दूंगा। लेकिन फिफ्टी परसेंट लड़के लगभग फोर्टी फाइव फिफ्टी परसेंट करीब बाहर होंगे, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, ठीक। और आपको पता है इस इससे पहले भी चौरासी सौ पंद्रह पदों में देखिएगा कि लगभग आधे के करीब लड़के बाहर हो जाएंगे, उसका भी जब मेरिट लिस्ट आएगा तो, क्योंकि मैं आपको जानकारी दिया था कि कितने लड़के पास हुए हैं, कितने लड़कियां पास हुई हैं। हाँ, इस इस भर्ती में लड़कियों को फ़ायदा ये देखने को मिल रहा है कि जो भी पास हो गई हैं उनका मेरिट लिस्ट बन जाएगा, ठीक है। और सीट जो बचा हुआ है ना, ये लड़कियों का जो सीट बचा वो लड़कों को चला जाएगा, जिस जिस कैटेगरी में बचा होगा उस उस कैटेगरी में लड़कों को सीट चला जाएगा, ठीक। तो वो लड़के उस पर आ जाएंगे। ये भी आपको एग्जाम्पल सामने देखने को मिल गया है ना, कभी नहीं देखने को मिलता था, बहुत पहले होता था ये सब प्रक्रिया, लेकिन अब तो लड़की भी आपको कंपटीशन में तगड़ा दे रही है। इस बार कम समय दिया गया था फिजिकल की तैयारी करने के लिए, इसलिए आपको ये दिखाई दे रहा है कि जो सीट बचा हुआ है लगभग आप देखिएगा चालीस के करीब सीट जो होगा वो लड़कों को आपको चला जाएगा, ठीक। फायरमैन के लड़के हैं जो अपना रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, उनका भी इंतजार जल्दी खत्म होने वाला है, लेकिन उनको भी मैं ये बात ज़रूर बता दिया था जब कटअप बताया था कि देखो आप अगर लग रहा है कि आप सेफ स्कोर में हो, जिसके अकॉर्डिंग मैंने रेंज बताया था, ठीक, तो आपको फिजिकल में लग जाना चाहिए, धीरे धीरे स्टार्ट करना चाहिए। ये नहीं कि जब रिजल्ट आएगा उस समय आप अपना पैर खोलोगे तो कहीं ना कहीं जाकर आपको क्या होगा कि पैर कुछ दिन में जकड़ जाता है, फिर आप उतना स्पीड नहीं बना पाओगे, ठीक। और पाँच गुना रिजल्ट देने का मतलब ये है कि ये कंपटीशन हो जाता है, कभी भी पाँच गुना रिजल्ट दिया जाता है। फॉरेस्ट गार्ड फॉरेस्टर का अगर छोड़ा दिया जाए, क्योंकि उसमें दौड़ निकालना, क्योंकि दौड़ तो रहता नहीं है, पैदल चलना रहता है, बहुत ही आसान रहता है, ठीक, इस सबसे। लेकिन आपको जो ये हुआ कांस्टेबल रैंक का जो भी भर्ती हुआ, जिस पर मेरिट लिस्ट आप देखिएगा कि फिजिकल पर बनते हैं, उसके लिए आपको फिजिकल काफ़ी मजबूत करना पड़ता है, ठीक। इसलिए मैं सभी अभ्यर्थियों से बार बार यही बोलता हूँ कि अगर मान लो तुम्हारे पास समय है तो फील्ड आपको ज़रूर जाना चाहिए। अगर इस क्षेत्र में जाना चाहते हो, मन बना लियो कि बिहार पुलिस में जाना है या बिहार पुलिस कांस्टेबल हुआ या दरोगा हुआ, तो अपना फिजिकल भी फिट रखना चाहिए, ठीक। क्योंकि बहुत कम समय में आप सोचोगे कि एक से दो महीना में हम फिजिकल पूरा टॉप कर जाएंगे या निकाल लेंगे, सो ऑब्वियस सी बात है अगर अच्छे से करोगे तैयारी तो निकाल सकते हो, इसमें कोई दूर राय नहीं है, निकाल सकते हो नए लड़के हो तो। लेकिन मेरिट लिस्ट में स्थान बनाना बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक तो नए लड़के हैं तो डेट ऑफ बर्थ भी मायने रखता है, सेम अगर मार्क्स आ जाता है तो जिसका ज़्यादा उम्र होता है उसको प्रेफरेंस दिया जाता है। तो यही मैं बता रहा हूँ, 2017 से अभी आप कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि हम लोग 2017 वाले भर्ती वाले हैं, फाइनल किए थे 2017 वाला। तो मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि ये कंपेयर इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि उस समय उतने फिजिकल टीचर भी नहीं थे। हम लोग तो मट्टी पर ये कर कर गए थे, हमको पता भी नहीं था कि अंदर गद्दा पर दौड़ा है, मतलब कि कुदाया जाता है, ये भी पता नहीं था, ठीक, कि अंदर गद्दा मिलेगा ये करने के लिए। पहले उतना व्यवस्था नहीं था, लेकिन अब देखिए हर शहर में, हर सिटी में आपको फिजिकल वाले सब चीज़ व्यवस्था मिल चुका है। तो इसलिए आप देखिएगा कि फिजिकल का आपको मार्क्स भी ऊपर जा रहा है और मेरिट भी बढ़ रहा है दिन प्रतिदिन। इसलिए तो जो भी अभ्यर्थी हैं फायरमैन वाला, मैं फिर से आपको बता रहा हूँ, और जो भी अभ्यर्थी आगे की भर्ती की भी तैयारी कर रहे हैं, कम से कम फील्ड में जाकर एक्सरसाइज और अपना पैर खोलने की कोशिश कीजिए कभी भी, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, अगर कोई डाउट है तो जरूर बताइएगा और कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बताइए एक्साइज कांस्टेबल वाला कि आप लोगों ने कितना स्कोर किया है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।